Hi everyone, welcome to my channel Asha's lifestyle. आज हम शेयर करेंगे मावा की Recipe, मतलब कि खोया। तो ये हम घर पे बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। ओनली एक ही इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ होगा, वो है दूध। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है। दूध से हम एकदम घर पे मार्केट जैसा मावा बनाएंगे, एकदम हलवाई स्टाइल, बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए हम Recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने वन के जी का अमूल का दूध लिया है, टोन दूध लिया है मैंने यहाँ पे। तो ये सारा दूध मैं इस कढ़ाई में डाल दूँगी। कढ़ाई को हम हाई फ्लेम में ही रखेंगे और हाई फ्लेम में हम इसको कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे। कंटिन्यूसली देखिए, याद रखिए कंटिन्यूसली हमें चलाना है, इसमें हमें मलाई बिल्कुल भी नहीं आने देनी है। इस तरीके से हमें चलाते जाना है और ये दूध को बॉयल आने तक हमें अच्छे से चलाना है। जब इसमें बॉयल आ जाए तो आप बीच में रुक रुक के चला सकते हैं, बट हमें इसे छोड़ना नहीं है काफ़ी देर के लिए। अगर हम इसे छोड़ देंगे तो ये नीचे से लग जाएगा और हमारा मावा अच्छा नहीं बनेगा, अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसी तरीके से हमें साइड से इस तरीके से चलाते हुए हमें मिक्स करते जाना है। देखिए धीरे धीरे दूध गाढ़ा होता जा रहा है और ये जो साइड साइड में लगते जा रहा है, आप इस तरीके से इसको हटाते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे तो हमारा मावा अच्छा बनता जाएगा। ये देखिए काफ़ी गाढ़ा हो गया है और इसको बनाने में हमें कम से कम थर्टी से फोर्टी मिनट्स लग जाएंगे। तो थर्टी फोर्टी मिनट्स आपको कंटिन्यूसली मिलाते जाना है। ये देखिए इस तरीके से चलाते जाना है। दूध काफ़ी कम हो गया और काफ़ी गाढ़ा हो गया ये, तो हमें इस तरीके से कर देना है। ये देखिए अब ये बिल्कुल परफेक्ट मावा बनकर रेडी है। बस हम यहाँ पे गैस ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे साइड पे। तो ये हमारा यहाँ पे मावा बन चुका है। तो थोड़ी देर बाद जब हम इसको ठंडा होने के बाद चेक करेंगे तो बिल्कुल मार्केट जैसा मावा जो हम लेते हैं, एकदम फ्रेश वाइट वाला मावा, बिल्कुल वो बनकर रेडी हो जाएगा। तो आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स आप देख सकते हैं ट्वेंटी मिनट्स बाद कितना गाढ़ा हो गया ये हमारा मावा। और आप इस मावे को होली में कोई भी मिठाई बनाने में यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मावा हमारा घर का बनकर रेडी हो गया है। तो कैसी लगी आप लोग की ये Recipe, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। And please like, share and subscribe my channel. मिलते हैं फिर ऐसे ही अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.